नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है competition community में। कल यानी कि सोमवार को इस वैश्विक महामारी के बीच विश्व बैंक ने एक रिपोर्ट जारी किया है। इस रिपोर्ट में विश्व बैंक ने अनुमान जाहिर किया है कि आने वाले समय में चीन और पूर्वी एशिया प्रशांत देशों का विकास दर सिर्फ दो दशमलव एक फीसदी रह जाएगी। यह विकास दर 2019 में इसी क्षेत्र में पाँच दशमलव आठ फीसदी थी। सिर्फ इतना ही नहीं, विश्व बैंक ने यह भी अनुमान जाहिर किया है कि आने वाले समय में इस वैश्विक महामारी के बाद इसी क्षेत्र में यानी कि चीन और पूर्वी एशिया प्रशांत देशों में एक दशमलव एक करोड़ लोग गरीबी के दायरे में चले जाएंगे। यह रिपोर्ट विश्व बैंक के एक रिपोर्ट के ठीक विपरीत है, जिसमें विश्व बैंक ने वर्ष 2019 के दिसंबर में जारी रिपोर्ट में कहा था कि इस क्षेत्र में यानी कि चीन और पूर्वी एशिया प्रशांत देशों में तीन दशमलव तीन करोड़ लोग गरीबी दायरे से ऊपर उठ जाएंगे। तो आप यहाँ पर अंदाज़ा लगा सकते हो कि ठीक तीन महीने के गैप में विश्व बैंक ने यह दूसरा रिपोर्ट जारी किया, जिसमें पहले रिपोर्ट में विश्व बैंक ने कहा था कि चीन और पूर्वी प्रशांत देशों के तीन दशमलव तीन करोड़ लोग गरीबी दायरे से ऊपर आ जाएंगे। और ठीक जब ये तीन महीने के बाद इस वैश्विक महामारी के बीच में रिपोर्ट आया तो कहा जा रहा है कि इस वैश्विक महामारी के बीच एशिया और पूर्वी प्रशांत देशों के एक दशमलव एक करोड़ लोग गरीबी दायरे के नीचे चले जाएंगे। तो आप भी यहाँ पर अनुमान लगा सकते हो कि इस वैश्विक महामारी के बाद किस प्रकार से पूरी दुनिया की अर्थव्यवस्था की कमर टूटने वाली है। इसके अलावा अगर इस रिपोर्ट में हम लोग सिर्फ चीन की बात करें तो इस रिपोर्ट में चीन के संदर्भ में कहा जाता है कि दो हज़ार उन्नीस में चीन की विकास दर छह दशमलव एक फीसदी थी, जो कि वर्ष दो हज़ार बीस में यह घटकर मात्र दो दशमलव तीन फीसदी रह जाएगी। अगर हम लोग भारत के संदर्भ में कुछ बातें करें तो हालांकि वर्ल्ड बैंक के इस रिपोर्ट में भारत के संदर्भ में अभी कोई भी बातें नहीं कही गई हैं, लेकिन फिर भी अगर हम लोग कुछ और एजेंसीज की बात करें तो भारत के संदर्भ में कुछ बातें यहाँ पर आप लोगों को जानना चाहिए। इंडिया रेटिंग्स के अनुसार भारत का जो विकास दर है वर्ष दो हज़ार बीस और इक्कीस में वो रहने वाली है आपका तीन दशमलव छः फीसदी, जो कि इसी रेटिंग्स के अनुसार पहले जो जनवरी में रिपोर्ट जारी किया गया था उसके अनुसार कहा गया था कि भारत का जो विकास दर है वो पाँच दशमलव पाँच फीसदी रहेगा वर्ष दो हज़ार बीस और इक्कीस में। और अगर दो हज़ार उन्नीस और बीस की बात करें तो जब दो हज़ार उन्नीस और बीस का जब फाइनल डेटा आएगा तो इस रेटिंग का कहना है वर्ष दो हज़ार उन्नीस और बीस में चार दशमलव सात फीसदी के आसपास रह सकती है। इसके अलावा अगर हम लोग यहाँ पर राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय की बात करें तो राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय के अनुमान के अनुसार वर्ष दो हज़ार उन्नीस और बीस का फाइनल ग्रोथ रेट भारत का यहाँ पर पाँच फीसदी रहने वाला है। और अगर हम लोग तिमाही की बात करें तो वर्ष दो हज़ार उन्नीस और बीस की जो लास्ट की तिमाही होगी उसमें भारत का विकास दर रहने वाला है तीन दशमलव छः फीसदी। और अगर हम लोग दो हज़ार बीस और इक्कीस के प्रथम तिमाही की बात करें तो उसमें भारत का विकास दर दो दशमलव तीन फीसदी रहने का अनुमान लगाया गया है। किसके द्वारा?
राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय के द्वारा। इसके अलावा अगर हम लोग कुछ और एजेंसीज की बात करें कि भारत के संदर्भ में इन्होंने क्या कहा, तो मैं आपको यहाँ पर वैश्विक क्रेडिट एजेंसी मूडीज के बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ। इसने भारत के विकास दर का जो अनुमान है वो पहले पाँच दशमलव तीन फीसदी लगाया गया था 2020 और 21 के लिए, जिसे कि घटाकर अब दो दशमलव पाँच फीसदी कर दिया गया है इस वित्त वर्ष यानी कि 2020 और 21 के लिए। तो आप लोग यहाँ पर समझ सकते हो कि आने वाले समय में किस प्रकार से जो है इस वैश्विक महामारी के बाद पूरी दुनिया की अर्थव्यवस्था की कमर टूटने वाली है। सिर्फ इतना ही नहीं, मैं आपको यहाँ पर एक और डेटा देता हूँ क्रूड ऑयल से रिलेटेड। जितने भी क्रूड ऑयल के एक्सपोर्टिंग कंट्रीज का जो ऑर्गेनाइजेशन है ओपेक, उसने अपने क्रूड ऑयल के प्रोडक्शन को कम करने का यहाँ पर फैसला ले लिया है, क्योंकि कोरोना वायरस से मची तबाही का असर इन पर भी पड़ा है और 17 साल के निचले स्तर पर पहुंच गया है कच्चे तेल की कीमत। यहाँ पर आज के समय में जब ये रिपोर्ट आया है तो मैं आपको क्रूड ऑयल का अगर प्राइसेस बताऊं तो छः दशमलव पाँच फीसदी जो है वो गिरकर तेईस डॉलर पर आ गया है। ये इंटरनेशनल प्राइस है क्रूड ऑयल का और ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि आने वाले समय में क्रूड ऑयल की जो प्राइसेस है वो दस डॉलर तक भी पहुंच सकती है। तो आप समझ सकते हो कि अगर क्रूड ऑयल की प्राइसेस दस डॉलर तक पहुंच जाए, जो कि लगभग तीस साल के निचले स्तर पे पहुंच जाएगी, तो पूरी दुनिया की हालात किस प्रकार से हो सकती है, पूरी दुनिया की अर्थव्यवस्था की कमर किस प्रकार से टूट सकती है। भारत में भी अगर आप देखोगे तो पेट्रोल और डीजल की जो डिमांड है वो नब्बे फीसदी तक कम हो गया है। तो कहीं ना कहीं इस वैश्विक महामारी से जब हम निकलेंगे तो पूरी दुनिया के लिए जो सबसे बड़ी चुनौती होगी वो होगी अर्थव्यवस्था को कैसे बचाया जाए। इसके बाद अगर किसी भी एजेंसीज की रिपोर्ट आती है भारत के संदर्भ में तो मैं आप लोगों से जरूर शेयर करूंगा। तो आज की इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, लेकिन जाने से पहले मैं आपको एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दे देता हूं कि अगर आप घर बैठे CGPSC की तैयारी या फिर छत्तीसगढ़ के किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी करना चाहते हो तो आप हमारे इस मोबाइल कोर्स से जुड़ सकते हो। बयालीस सौ रुपये की जगह मात्र आपको तीन हज़ार रुपये मिलेगा और इस मोबाइल कोर्स में 200 से अधिक घंटों के वीडियो लेक्चर्स हैं, सारे सब्जेक्ट को कवर किया गया है। तो घर में बैठकर आप अपने समय को बेहतर तरीके से यूटिलाइज कर सकते हो हमारे इस मोबाइल कोर्स के माध्यम से। अलग-अलग सब्जेक्ट वाइज भी ये मोबाइल कोर्स अवेलेबल है, तो अगर आप चाहो तो इस मोबाइल कोर्स का फ़ायदा उठा सकते हो। अधिक जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट पर विजिट कर लें या फिर जो आपकी स्क्रीन के बगल में नंबर दिया हुआ है उस नंबर पर भी कॉल कर सकते हैं। और अगर आप हमसे जुड़े रहना चाहते हो तो आप हमारे फेसबुक पेज को लाइक कर सकते हो। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, वीडियो को दोस्तों तक शेयर कर सकते हो, लाइक करें। तो आज के इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलेंगे एक और नए वीडियोस के साथ में। तो फिलहाल इतना ही, thank you, thank you very much.
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए competition community के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।